नमस्ते दोस्तों, मैं सरोज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एकदम रबड़ीदार खीर की recipe. ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बनाने में उतना ही आसान है। मैं आज आपके साथ बहुत ही आसान तरीका शेयर करूँगी। जैसे कि आप खीर देख कर अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना ये रबड़ीदार और मलाईदार है और खाने में उतना ही टेस्टी है। तो चलिए आज की recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम चावल भिगो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप चावल लिया है, लमसम ये 125 ग्राम के आसपास है। इसे हम धो लेंगे। छोटे वाले कप से मैंने एक कप लिया है, बड़े वाले कप से आप आधा कप ले सकते हैं। चावल को ऐसे हम दो तीन पानी धो लेंगे। यहाँ पे आप कोई भी चावल ले सकते हैं, पर छोटे वाले चावल हो तो और भी अच्छी बात है, खीर जल्दी पक जाती है। तो यहाँ पर मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है। चावल को हम दो तीन पानी धो लेंगे। धोने के बाद इसे रखेंगे हम आधा घंटे के लिए भीगने के लिए, ताकि चावल जो है अच्छे से फूल जाए। तो जब तक हमारा चावल फूलता है तब तक चलिए हम चलेंगे गैस की तरफ, दूध उबाल लेंगे। यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रखा है, तो इसमें हम थोड़ा सा घी डाल देंगे और चारों तरफ इसको हम फैला देंगे ताकि तले में जो है खीर लगे ना बनाते टाइम। मैंने घी को फैला दिया है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है, भैंस का दूध है, आप गाय का भी दूध ले सकते हैं। और भैंस के दूध से जो है खीर थोड़ी मलाईदार रबड़ीदार बनती है। अगर पतला वाला दूध आपके पास है तो थोड़ा सा मलाई ऐड कर दे। जैसे हमारा दूध में उबाल आ जाएगा इसे हम चलाते रहेंगे और दूध को थोड़ा सा हम पकाएंगे ताकि इसकी जो क्वान्टिटी है कम हो जाए और दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। अब इसे लगातार चलाते हुए उबाल ले। हमारा दूध बहुत ही अच्छे से उबल रहा है। तो चलिए तब तक हम एक और काम कर लेते हैं जब तक दूध उबल रहा है। तो यह मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, जैसे कि बादाम लिया है और काजू और पिस्ता और छोटी इलायची लिया है। अब बादाम को हम थोड़ा दरदरा सा कूट लेंगे। अब ग्राइंडिंग जार में इसे दरदरा पीस भी सकते हैं, आप काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं कूट के डाल रही हूँ। तो ऐसे ही सारे ड्राई फ्रूट को मैंने कूट लिया है। अब छोटी इलायची को भी हम कूट लेंगे। आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। और जो इसमें का छिलका है हम निकाल लेंगे। ये जो छिलका है आप इसे चाय में इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए देखिए दूध का जो क्वांटिटी है पहले से थोड़ा कम हो चुका है, दूध जो है थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब यहीं पर ऐड करेंगे हम अपना चावल। तो चलिए चावल को भी चेक कर लेते हैं। चावल भी हमारा फूल चुका है, देख सकते हैं आप। लमसम तीस मिनट हो चुका था। अब सारे चावल को हम इसमें डाल देंगे।
तो यहाँ मैंने सारे चावल को डाल दिया है। अब इसे लगातार आप चलाते रहें, वरना चावल में क्या होगा कि नीचे तले में लगने लगेगा चावल। तो आप इसे लगातार चलाते हुए पकाएं। हम इसे पकने देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से चावल पक रहा है। अब यहीं पे ऐड करेंगे हम अपना ड्राई फ्रूट जो मैंने कूट के रखा था, पहले छोटी इलायची डाल देंगे और ये मैंने काजू बादाम पिस्ता को कूट के रखा था वो डाल देंगे। थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इससे कलर थोड़ा अच्छा आ जाता है और थोड़ा सा जो इसका टेस्ट है बढ़ जाता है, लेकिन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसके बिना ही बना सकते हैं। ये देखिए चावल बहुत ही अच्छे से पक रहे हैं। चावल जो है हमारा लगभग पक ही चुका है, बस कुछ ही टाइम और पकाएंगे। यहीं पे ऐड करेंगे हम चीनी। चीनी आप अपने मीठे के हिसाब से डाल सकते हैं। मेरे घर में थोड़ा सब ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो मैं थोड़ा ज़्यादा डालूँगी। यहाँ मैंने एक कप चीनी डाला है, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। चीनी आप पहले ना डालें, वरना क्या होगा चावल को पकने में ज़्यादा टाइम लग जाता है। चावल आप लास्ट में ही डालें। चावल डालने के बाद इसे हम तीन से चार मिनट और पकाएंगे। ये देखिए बहुत ही मलाईदार हमारी जो खीर है बनकर तैयार हो चुकी है। आप देखेंगे तो लगा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। बनाना उतना ही आसान है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। गैस को बंद कर देंगे। अब आप इसे सर्व कीजिए। वैसे खीर ठंडी ज़्यादा अच्छी लगती है, तो आपके ऊपर है, आपको जैसा पसंद हो आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो यह मैंने खीर को एक बाउल में निकाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा हम पिस्ता से सजा लेंगे और आप जो हमारा खीर है सर्व करने के लिए तैयार हो चुका है। आप इसे सर्व कीजिए, सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी का बटन दबाते जाएं ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।